हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का साइंस का बायोलॉजी का क्वेश्चन, जो आपका दो से तीन नंबर का क्वेश्चन बनता है। चित्र सहित आपको वर्णन करना है, वो भी नामांकित चित्र बनाना है। ठीक है, नामांकित यानी कि पहले तो आपको चित्र बनाना है, फिर उनके नाम लिखने हैं भागों के, और फिर वर्णन करना है यानी कि इसके बारे में सब कुछ बताना है। ठीक है ना। देखिए मैं आपको समझाऊंगी, रटाऊंगी नहीं, इसलिए आप समझिएगा। अगर रटेंगे तो आप भूल जाएंगे, इसलिए बहुत सिंपल तरीके से आपको मैं समझाऊंगी। ठीक है ना। और अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए जो पुष्प का लेफ्ट हैंड का, ठीक है ना, ये लेफ्ट हैंड का जो भाग है उसे कहते हैं हम मादा जननांग। ठीक है ना। और जो राइट हैंड पे होते हैं उसको कहते हैं हम नर जननांग। ओके, सबसे पहले आपको यही याद करना है, जो लेफ्ट हैंड पे है वो मादा जननांग होता है और जो राइट हैंड पे होता है वो जन नर जननांग होता है। अब देखिए मादा जननांग में स्त्री केसर पाया जाता है। ठीक है ना। मादा जननांग को स्त्री केसर से भी जानते हैं और मादा जननांग अंग को क्या कहा जाता है, जायांग भी कहा जाता है। ठीक है ना। आपका एक नंबर का क्वेश्चन बनेगा, मादा जननांग को और क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे जायांग कहेंगे। ठीक है ना। और इधर जो नर जननांग है इसको पूछेंगे तो आप क्या बोलेंगे, पुमंग। ठीक है ना। नर जननांग में जनन अंग क्या है, पुमंग है, और मादा जननांग में जनन अंग है जायांग। आपका एक नंबर का क्वेश्चन बनेगा, मादा जनन अंग बताइए, तो आप जन जनयांग बताएंगे। ठीक है। अब देखिए मादा जननांग के अंदर स्त्री केसर है। अब ये स्त्री केसर तीन भागों से मिलकर बना है, यानी कि तीन पार्ट होते हैं। स्त्री केसर का कितने पार्ट होते हैं, तीन भाग। देखिए वर्तिकाग्र ये है, ठीक है, वर्तिका यहाँ पाई जाती है, अंडाशय यहाँ पाया जाता है। ठीक है ना। आपसे एक नंबर का क्वेश्चन पूछेगा, स्त्री केसर के कितने भाग होते हैं, तो आप वहां पे लिखोगे तीन और उनके नाम लिखोगे वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। ठीक है ना। ये मादा जनन जननांग के भाग हैं पुष्प के। ठीक है ना। अब देखिए नर जननांग के भाग पढ़ेंगे। अब देखिए इसमें पुंकेसर पाया जाता है। ठीक है ना। अब वहां पे आपका क्वेश्चन बनेगा पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, तो पुंकेसर के दो भाग होते हैं, इसलिए मैंने ये इस तरीके से बनाया बॉक्स। ठीक है। पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, दो। पहला है परागकोश, दूसरा है पुतंतु। ठीक है ना। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा नर जननांग में पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, तो आप दो बताओगे, उन दोनों के नाम लिख दोगे।
ओके, और यहाँ पे पूछेगा मादा जननांग के स्त्री केसर के कितने भाग होते हैं, तो आप लिखोगे तीन भाग, वर्तिकाग्र और वर्तिका अंडाशय। ठीक है ना। देखिए video समझ में आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करें। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में जरूर पूछें। ठीक है, video पसंद आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बताइए कैसी लगी आपको video. ठीक है, रटना नहीं है, समझना है। अब देखिए परागकोश इसे कहते हैं, पूतंतु इस एरिया को कहते हैं। ये जो फूल का एरिया होता है, पंखुड़ियाँ सी होती है, उसको कहते हैं दल, और पत्तियों को हम कहते हैं बाह्य दल। ठीक है, और यहाँ पे निषेचन होता है उसे कहते हैं अंड, यानी कि अंड कोशिका। ठीक है ना, इतना क्लियर है। अब देखिए आगे हम पुमंग के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है ना, ये पुमंग है ना, पुंग, पुमंग के अंदर क्या पाया जाता है, पुंकेसर पाया जाता है। पुमंग के अंदर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, पुमंग के अंदर क्या पाया जाता है, आप बोलेंगे पुंकेसर। ठीक है, और क्वेश्चन है आपका पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, तो पुंकेसर के दो भाग होते हैं। ठीक है ना, पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, दो भाग होते हैं। अब देखिए जो परागकोश है ना, इस परागकोश से परागकण निकलते हैं। ठीक है, आपका क्वेश्चन वहां पे बनेगा एक और कि परागकोश से क्या निकलता है, तो परागकोश से परागकण निकलते हैं, जो क्या करते हैं, वर्तिकाग्र से पहुंचते पहुंचते अंडाशय तक पहुंचते हैं। ठीक है ना, ये परागकोश से पुंकेश परागकण निकलते हैं और ये परागकण जाते हैं वर्तिकाग्र में, और वर्तिकाग्र से ये जाते हैं अंडाशय में। ठीक है ना, इतना समझ में आया। और अंडाशय में जाके यहाँ पे निषेचन हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अब यहाँ पे बीज बनता है, बीज से क्या बन जाता है, एक फल बन जाता है निषेचन के बाद। ठीक है ना, तो अगर आपको लिखना होगा तो आप किस तरीके से लिखेंगे, पहले तो आप ये चित्र बना लेंगे, फिर उनके पार्टों के नाम लिख देंगे, फिर आप लिखेंगे मादा जननांग को जायांग भी कहते हैं। ठीक है ना, वहाँ पे क्वेश्चन ये आ सकता है आपका, मादा जायांग को और किस नाम से जाना जाता है, तो आप जायांग लिखेंगे। और नर जनन अंग को कहाँ पाया जाता है, ठीक है ना, तो आप लिखेंगे पुमंग में। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन बनेगा आपका, स्त्री केसर के कितने भाग होते हैं, तो आप बोलेंगे स्त्री केसर के तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय। ठीक है, ऐसे पूछेगा आपके पुमंग किसका जनन जनन अंग है, तो आप पुमंग का जनन अंग लिखेंगे नर जनन अंग। ठीक है ना, दूसरा आपका क्वेश्चन बनेगा, पुंकेसर के कितने भाग होते हैं? तो आप बताएंगे पुंकेसर के दो भाग होते हैं, पहला परागकोश, दूसरा पोतंतु। ठीक है ना। देखिए फिर वहां पे पूछेगा परागकोश से क्या निकलता है? परागकोश से परागकण निकलते हैं। ठीक है, और वो परागकोश कहाँ जाते हैं? वर्तिकाग्र में। वर्तिकाग्र से वह अंडाशय में पहुंच जाते हैं, जिसे अंड या फिर अंड कोशिका भी कहते हैं। ठीक है, अगर आपको ये समझ में आया है तो आप लिख सकते हैं, अगर नहीं समझ में आया तो मैंने देखिए यहाँ नीचे लिख रखा है, आप इसको देख के लिख भी सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए ये लिखा है, आप इस तरीके से लिखेंगे, जो समझाया है वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखवाई है। ठीक है ना। ओके, तो आपका ये क्वेश्चन बनेंगे। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कोई भी डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको और भी वीडियो चाहिए पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, तो वो आपको एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। ठीक है ना। और आप मेरी playlist चेक कर सकते हैं और आपको डिस्क्रिप्शन में चेक करेंगे तो वहाँ बहुत सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो मिल जाएगी जो आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम आने ही वाले हैं। ओके, देखिए मैंने हेल्प के लिए आपके यहाँ पे क्वेश्चन लिखे हैं, आप कमेंट बॉक्स में इनका आंसर मुझे बताइएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है, मादा जननांग को क्या कहा जाता है? मैंने अभी बताया था मादा जननांग को क्या कहते हैं, आप वीडियो बैक करके देख सकते हैं। मैंने सबसे ऊपर टॉप पे लिखा है मादा जननांग को क्या कहते हैं या क्या कहा जाता है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, दूसरा है मादा जनन अंग में कितने भाग होते हैं? ठीक है ना, मादा जनन अंग में कितने भाग होते हैं, ये आपका पुष्प का पूछ रही हूँ मैं, आप वो मत समझ लेना नर जनन अंग मादा मादा जनन अंग जो मानव में पाया जाता है उसका आंसर नहीं देना, यहाँ पुष्प का पूछा गया है मादा जनन अंग में कितने भाग होते हैं। ठीक है, दूसरा है नर जनन अंग को क्या कहते हैं? ठीक है, तो आप बताएंगे नर जनन अंग को क्या कहते हैं, मैंने बता रखा है। ठीक है, वीडियो एक बार बैक करके जरूर देख लीजिएगा। दूसरा है पुमंग किसका जनन अंग है, तो पता ही होगा आपको, ये भी बताया है। दूसरा पुंकेसर के कितने भाग होते हैं, ये सारे क्वेश्चंस के आपको कमेंट बॉक्स में आंसर्स देने हैं। देखो आपको समझ में आया है या नहीं आया है, अगर समझ में आया होगा तो आपको ये सारे क्वेश्चंस आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्त्री केसर में कितने भाग होते हैं? सारे क्वेश्चन के आंसर इस तरफ हैं, तो आप इसको समझिए, फिर इन क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको समझ में आई होगी। आप मेरी वीडियो हेल्पफुल रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you. अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।